सो गाइज, हमने इस लेसन को और आप ये पार्ट को कह सकते हो जो हम पढ़ रहे थे, ये साइंस का पहला पार्ट था। हम जो पढ़ रहे थे living थिंग्स और non living things, तो हमने इसको यहाँ तक कंप्लीट कर लिया था। यहाँ तक हम लोगों ने इसको पढ़ लिया था। अब इसके आगे पढ़ेंगे और इससे सीखेंगे आज जीवित चीज़ों और अजीवित चीज़ों के बारे में इस पार्ट में हम सीखेंगे। So now I am going to read from here. So just you have to focus and I will explain as much as I can. Let us know the need of breathing uh, through experiment. Let us know, चलो हम पता करते हैं। नीड ऑफ ब्रीदिंग, ब्रीदिंग माने सांस की जरूरत, थ्रू एक्सपेरिमेंट यानी कि uh, प्रयोग के जरिए। तो यहाँ पे प्रयोग एक दिखाया गया है, इससे पता चलेगा कि आ, आ, सांस की क्या अहम भूमिका होती है। एक्सपेरिमेंट वन अगर हम देखें तो प्रयोग पहला अगर इसको देखें तो all human beings need to breathe to stay live. जितने भी आल हुए ह्यूमन बींग्स होते हैं उनको नीड माने जरूरत पड़ती है आ, किसकी, ब्रीथ की, सांस लेने की, टू स्टे लिव जीवित रहने के लिए। We need air for breathing, हमें सांस लेने के लिए किसकी जरूरत पड़ती है, हमें एयर की जरूरत पड़ती है, हवा की। If you close your nose with your thumb and finger, then how do you feel. If यदि यू क्लोज तुम बंद करते हो your nose अपनी नाक को, विथ योर थंब अपने अंगूठों से, एंड फिंगर या उंगलियों से, then how do you feel, फिर तुम कैसा uh, महसूस करते हो। Yes, you will feel uncomfortable and suffocated. Uncomfortable का मतलब असहनशीलता या अच्छा अच्छा महसूस नहीं करोगे, और सफोकेटेड मीन्स घुटन एक तरह का महसूस करोगे। अगर तुम अपनी नोज को क्लोज कर लेते हो या बंद कर लेते हो तो तुम अपने को आरामदायक और घुटन जैसा महसूस करोगे।
You will free your nose because of suffocation and take a deep breath. You will free, तुम इसको छो फ्री कर दोगे, छोड़ खोल दोगे your nose अपनी नाक को because of suffocation and take a deep breath. और क्या करोगे, टेक माने ले लोगे, ब्रीथ डीप यानी गहरी सांस आप ले लोगे। सो, इस तरह भी आप पता कर सकते हो कि आ, ये living थिंग्स है कि non living things है। इस तरह भी आप इसको, इस तरह भी आप पहचान सकते हो। आ, दूसरा एक्सपेरिमेंट में take an air tight bell jar, एक बेल जार ले लो, एयर जो एयर टाइट हो उसमें हवा का आ, आ, भराव ना हो या वहाँ हवा ना पहुँच सकती हो। Put a potted plant under it, put माने रखो, ए पोटेड प्लांट यानी कि पोटेड का मतलब लगा हुआ है, यानी कि उसके गमला उसके अंदर लगा हुआ एक plant under it. Plant an another sample in a pot, और एक क्या करो, प्लांट एक दूसरा प्लांट ले लो, another sample in a pot, एक दूसरे uh, उसमें uh, क्या ले लो, एक सैंपल ले लो और एक एयर टाइट जो बेल है उसमें एक ले लो और एक दूसरे में यानी कि अनदर सैंपल ले लो इन ए पॉट बर्तन में। पुट it the open, और इसको क्या करो, ओपन एरिया में रख दो या खुले में रख दो। After four और five days you will find that plant under the jar has died and happens because there was no air in the jar for plant to breathe. After four और फाइव डेज यानी कि चार या पाँच दिनों के बाद you will find, तुम्हें पाओगे कि जो अंडर the plant, जो जार के अंडर, जो जार के जो अंडर है, हैज डाइड, वो क्या हो गया, मर गया है या सूख गया है। As you can see over here in this pot. So this is a air tight bell, you can see here. So this plant has died due to no air in this jar, and you can see out outer pot uh, plant is also uh, green over here, and uh, he has not died. So it's happens uh, because there was no air in the jar. जो जार था तो उसमें कोई हवा नहीं थी।
For plant to breathe, सांस, प्लांट को सांस लेने के लिए, but the plant in the open remains live. जो ओपन है, जो ओपन एरिया में जो रखा है सो क्या है, ये जीवित है, बट ये this plant has died due to no presence of air. So that's how we can identify uh, whether uh, this thing is uh, uh, living or uh, non-living. Above experiment, experiment uh, so that uh, living things need uh, to breathe to stay live. Above जो ऊपर के जो एक्सपेरिमेंट हैं, जो प्रयोग हैं, सो माने दिखाते हैं, दैट माने कि the living things जो जीवित जो चीज़ें होती हैं, नीड टू ब्रीथ, सांस की, सांस लेने की उन्हें ज़रूरत होती है, टू स्टे लिव, जीवित रहने के लिए। If you took at a sleeping, if you look, look at a sleeping person, यदि तुम्हें किसी स्लीपिंग व्यक्ति को तुम देखते हो, person, you will see that this his, his chest is moving in and out. If you look, तुम अगर तुम देखते हो एट ए स्लीपिंग पर्सन, सोते हुए व्यक्ति को, you will see, तुम देखोगे that, that his chest is moving in and out. You will, तुम देखोगे कि हिज जो उसका जो चेस्ट है, जो छाती है, जो मूविंग, यानी मूव कर रही है, आ, क्या कर रही है, धड़कती हुई आप बोल सकते हो, वो ऊपर नीचे ऊपर नीचे आ, जो करता है, मूविंग कर रही होती है, इन एंड आउट, अंदर और बाहर की ओर मूविंग कर रही होती है उसकी छाती। But no living things such as table, chair etcetera do not move like this, इस तरह से मूव नहीं करते हैं जिस तरह से उसकी छाती करती है, चेस्ट करती है, because they don't do not breathe, because क्योंकि वो सांस नहीं लेते हैं, इसलिए उनकी जो आ, कोई भी चीज़ होती है, मान लो non living things, तो आ, वो ऐसी धड़कती भी नहीं है और सांस भी नहीं लेती। You can see here this person is sleeping. All living things reproduce their own kind of living things. जितने भी आल जो जीवित आ, आ, जो living होते हैं, जीवित प्राणी होते हैं, जीवित चीज़ें होती हैं, reproduce their own kind. Reproduce का मतलब होता है दोबारा से क्या करते हैं, आ, उत्पन्न करते हैं, their own kind of living things, own kind of यानी कि अपनी स्वयं का एक आ, जीवित आ, प्राणी उत्पन्न करते हैं। So all living things increase their numbers. जितने भी आल जो living थिंग्स होते हैं इंक्रीज माने बढ़ाते हैं their own number, यानी कि स्वयं का अपना जो संख्या होती है वो क्या करते हैं, बढ़ाते हैं। As you can see over here through example, this is a human, You can see lady and you can see here this is a kind of beach and you can see here plant. Human beings give birth to to their babies. जो ह्यूमन बीइंग्स होते हैं गिव माने देते हैं टू बर्थ यानी जन्म, देयर बेबीज अपने बच्चों को, और dogs give birth to their pups, pups माने पिल्लों को देते हैं। प्लांट प्रोड्यूस सीड, जितने भी प्लांट होते हैं तो क्या करते हैं, सीड यानी कि सीड देते हैं, बीज। New plants grow from these seed, जितने भी नए पौधे होते हैं ग्रो माने बढ़ते हैं फ्रॉम these seed, इन बीजों से। Some plant grow from other part of plant, और जो दूसरे प्लांट होते हैं, जो पौधे होते हैं, ग्रो माने बढ़ते हैं from other parts of plant, पौधे के दूसरे भाग से क्या होते हैं, बढ़ते हैं। For example you may have seen sugar cane. So sugar cane is grown by using its stem. So that's how you can identify. All animals give birth to their young ones. जितने भी ऑल एनिमल्स होते हैं, जितने भी जानवर होते हैं, गिव बर्थ जन्म देते हैं टू देयर यंग वंस अपने बच्चों को। Whereas all bird lay eggs, जबकि जो जितने भी आल जो बर्ड होते हैं, जो पक्षी होते हैं, ले एग्स अंडा रखते हैं। Little bird hatch out of the eggs, जितने भी लिटिल जो बर्ड होती है, छोटी पक्षी होती है, hatch out from the eggs, और बच्चे से क्या होते हैं, अंडे से क्या होते हैं, अंडे फोड़ करके जो बाहर आते हैं। तो इस तरह से आप इसको पता कर सकते हो कि आ, इसमें जीवन है कि नहीं है। आ, यहाँ पे देख सकते हो, इधर एक छोटा बच्चा अभी इसको फोड़ के निकला है। <clears throat> यहाँ से देख सकते हो, पहले अंडा दिया है, इसके बाद इस पर बैठती है, ये हैच, हैचिंग हो रहा है, इसका प्रोसेस चल रहा है, इसके बाद ये अंडा, इससे बच्चा बाहर निकल आया। So that's how you can identify this thing is living और not. Look at your table and chair. Look माने देखो, एट योर टेबल, टेबल को, और चेयर माने कुर्सी को। These are non living things, ये क्या है, अजीवित चीजें हैं। The non living things can not give birth to their own kind of things. जितने भी नॉन लिविंग चीजें होती हैं कैन नॉट गिव बर्थ, जन्म नहीं दे सकती हैं, their own kind of thing, अपनी ही तरह किसी भी चीज का जन्म नहीं दे सकती हैं। दस माने इस प्रकार से non living things can not increase their kind of thing, their kind of things. जितनी भी नॉन लिविंग चीजें होती हैं वो क्या नहीं कर सकती हैं, कैन नॉट इंक्रीज, बढ़ा नहीं सकती हैं, their own kind of thing, अपनी, अपनी तरह की चीज़ों को नहीं बढ़ा सकती हैं। इस तरह से हम पता कर सकते हैं कि इसमें आ, जीवन नहीं है। तो हम आज तक यहाँ पढ़ेंगे, फिर इसके बाद हम आगे यहाँ से पढ़ेंगे। तो हमारे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।